नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Uttarakhand Gk very easy tricks में। आप लोगों के लिए खुशखबरी है, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग द्वारा 65 पदों पर भर्ती का नोटिफिकेशन जारी हो गया है, जिसके लिए आप 10 दिसंबर 2018 से लेकर 31 दिसंबर 2018 तक आवेदन कर सकते हैं। माननीय उच्च न्यायालय नैनीताल में सहायक समीक्षा अधिकारी, अनुवादक, टाईपिस्ट और असिस्टेंट लाइब्रेरियन परीक्षा 2018 के लिए विज्ञापन जारी कर दिया गया है उत्तराखंड लोक सेवा आयोग द्वारा, यानी कि यूकेपीएससी के द्वारा। और आज से आप फॉर्म भरना फिलअप कर सकते हैं और 10 तारीख से लेकर 31 तारीख तक आप इन फॉर्मों को भर सकते हैं। और इसकी क्वालिफिकेशन क्या-क्या है और क्या-क्या मानक हैं, क्या-क्या शैक्षिक योग्यताएं हैं, क्या-क्या पेपर होंगे आपके, उसका सिलेबस क्या-क्या होगा, वही हम आज इस वीडियो में बात करेंगे। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर कीजिएगा ताकि अधिक से अधिक लोगों को फॉर्मों के बारे में पता चल पाए। तो टोटल 65 पोस्टें हैं जो कि सहायक समीक्षा अधिकारी, अनुवादक, टाईपिस्ट और असिस्टेंट लाइब्रेरियन में डिवाइड की गई हैं। और फॉर्म भरने की तिथि है 10 दिसंबर 2018 से 31 दिसंबर 2018 तक आप यहां पर देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं आगे इसके क्या-क्या निर्देश हैं, आप इसे पढ़ लीजिएगा, ये कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं। और साथ ही साथ आप लोगों को इसके लिए otr करना आवश्यक है, वन टाइम रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा जो कि आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है, ठीक है। और उसी के साथ साथ आपको इसके लिए अलग-अलग अनिवार्य क्वालिफिकेशंस हैं, आपको उनको भी फिलअप करना पड़ेगा। देखिए आप क्या-क्या लिखा गया है। माननीय उच्च न्यायालय नैनीताल में सहायक समीक्षा अधिकारी, अनुवादक, टाईपिस्ट, असिस्टेंट लाइब्रेरियन के रिक्त कुल पैंसठ पदों पर सीधी भर्ती द्वारा चयन हेतु ऑनलाइन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। इच्छुक अभ्यर्थी आयोग की वेबसाइट www.ukpsc.government.in पर 31/12/2018 तक आवेदन कर सकते हैं। जिन अभ्यर्थियों द्वारा आयोग की वेबसाइट पर वन टाइम रजिस्ट्रेशन नहीं किया गया है उन्हें ऑनलाइन आवेदन के पूर्व वन टाइम रजिस्ट्रेशन भरना आवश्यक है। यानी कि पहले आपको वन टाइम रजिस्ट्रेशन वाला फॉर्म रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, उसी के बाद आप ये फॉर्म भर सकते हैं, जैसा कि मैंने प्रीवियस वीडियो में भी आपको बताया था। उपयुक्त अभ्यर्थियों के चयन हेतु अर्ह अभ्यर्थियों की मुख्य परीक्षा की प्रक्रिया अपनाई जाएगी, किंतु परंतु रिक्त पदों के सापेक्ष अत्यधिक संख्या में आवेदन पत्र प्राप्त होने की दशा में स्क्रीनिंग या प्रारंभिक परीक्षा का आयोजन अल्मोड़ा, हल्द्वानी, हरिद्वार और श्रीनगर नगरों में किया जाएगा, जिसका आयोजन माह फरवरी 2019 में किया जाना संभावित है। यानी कि आप जो ये फॉर्म भरेंगे इनका पेपर आपका हो जाएगा फरवरी 2019 तक और सेंटर होंगे अल्मोड़ा, हल्द्वानी, हरिद्वार और श्रीनगर, ठीक है। और प्रारंभिक परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों हेतु मुख्य परीक्षा का आयोजन हरिद्वार नगर में किया जाएगा। पहले आपका प्री होगा, उसके बाद आपका मेंस होगा। मेंस जो होगा आपका हरिद्वार में होगा। अगर आप प्री क्वालिफाई कर जाते हैं तभी आपका मेंस होगा। प्रारंभिक परीक्षा या मुख्य परीक्षा के संबंध में परीक्षा की तिथि की सूचना यथासंभव पृथक से आयोग की वेबसाइट तथा दैनिक समाचार पत्रों के माध्यम से आप लोगों को उपलब्ध करा दी जाएगी। तो ये तो है बात की बात। अब हम जान लेते हैं कौन से विभाग में कितनी वैकेंसियां हैं। यानी कि सबसे पहले आपको प्रोसेस याद करनी है कि आपको क्या कराना है, एम्प्लॉयमेंट रजिस्ट्रेशन कराना है, यानी कि सेवायोजन कार्यालय में आपके डॉक्यूमेंट रजिस्टर होने चाहिए, आपको एम्प्लॉयमेंट नंबर होना चाहिए आपके पास, तभी आप इसे फिलअप कर सकते हैं। दूसरी योग्यता है कि आपका इसमें प्री होगा पहले, उसके बाद आपका मेंस एग्जाम होगा। प्री जो है चार डिस्ट्रिक्ट दिए गए हैं, उनके अकॉर्डिंगली आपको प्री देना पड़ेगा। अब बात कर लेते हैं कि पोस्टें कितनी है। टोटल पैंसठ पोस्टें हैं और घटाई बढ़ाई जा सकती हैं, जिसमें है सहायक समीक्षा अधिकारी की पोस्ट है जो कि समूह गौ के अंदर के अंदर आती है। टोटल थर्टी फाइव पोस्ट है हमारी सहायक समीक्षा अधिकारी की, ठीक है। देखिए टोटल अनारक्षित में थर्टी फाइव है, ऐसे ही महिला ग्यारह, आप टोटल देख सकते हैं टोटल मतलब छप्पन पोस्टें सहायक समीक्षा अधिकारी की हैं, जिसमें जिसमें कि महिलाओं के लिए 18 रिजर्व है, स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों के लिए एक रिजर्व है, पूर्व भूतपूर्व सैनिक के लिए दो रिजर्व है और विकलांग के लिए एक रिजर्व है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं पूरी जानकारियाँ जर्नल के लिए नॉर्मली 35 सीटें हैं, ठीक है। अगला है हमारा अनुवादक। अनुवादक में टोटली छः पोस्टें हैं, ऐसे टाईपिस्ट में टोटली दो पोस्टें हैं आपकी और असिस्टेंट लाइब्रेरियन में आपकी एक पोस्ट है और टोटली मिला के आपकी पैंसठ पोस्टें हैं, ठीक है। टोटल आपके पैंसठ पोस्टें हैं, पैंसठ पोस्टों पर आप आवेदन कर सकते हैं। तो आप बात कर लेते हैं कि इनकी क्वालिफिकेशंस क्या क्या हैं। सहायक समीक्षा अधिकारी, अनुवादक, टाईपिस्ट और असिस्टेंट लाइब्रेरियन, सभी की क्वालिफिकेशन अलग अलग हैं, ठीक है। तो टोटल पोस्टें हो गई पैंसठ अलग अलग विभागों में और रिक्त, और रिक्तियों की संख्या बढ़ाई भी जा सकती है और घटाई भी जा सकती है, ये डिपार्टमेंट पर डिपेंड करता है। अगला आप देख लेते हैं बात क्या लिखा गया, समूह ग के पदों पर भर्ती के लिए सेवायोजन कार्यालय में पंजीकरण की अनिवार्यता, यानी कि सेवायोजन कार्यालय में आपका पंजीकरण होना चाहिए। और अगर आप फर्जी डॉक्यूमेंट अपलोड करके पेपर देते, पेपर निकाल देते हैं तो आपको पाँच, अगर आप पकड़े जाते हैं तो आपको पाँच साल की सज़ा होगी और पाँच साल तक आप गवर्नमेंट का कोई भी फॉर्म फिलअप नहीं कर सकते हैं। ये मानक स्टार्टिंग में ही दे दिए गए हैं, तो आप इसे पढ़ लीजिएगा। अब बात कर लेते हैं सहायक समीक्षा अधिकारी क्या सिलेबस है, कैसे आपको करना है, ठीक है। तो सहायक समीक्षा अधिकारी में कुल जो पद हैं हमारे छप्पन पद हैं, ठीक है। और वेतनमान है आपका लेवल सेवन का, मतलब प्रारंभिक मूल वेतन होगा आपका चौवालीस हज़ार नौ सौ, ठीक है। और पद का स्वरूप होगा राजपत्रित पद, अस्थायी और अंशदायी पेंशन योजना के अंतर्गत, ठीक है। अब आप बात करते हैं कि इसकी अनिवार्य शैक्षिक अर्हता क्या है, यानी कि आपको इसके लिए क्या करना पड़ेगा, ग्रेजुएट अगर आप हैं तभी आप सहायक समीक्षा अधिकारी का फॉर्म भर सकते हैं। तो आपको ग्रेजुएशन होना अलाउड है इंडिया की किसी भी यूनिवर्सिटी से, और साथ ही साथ आपकी टाइपिंग होनी भी अनिवार्य है। Speed of minimum nine thousand K depression in hour in English typing would be essential, यानी कि आपको पर आवर नाइन थाउजेंड की की स्पीड होनी चाहिए आपकी इंग्लिश टाइपिंग में, ठीक है। आपको टाइपिंग का नॉलेज भी होना चाहिए ग्रेजुएशन के साथ साथ, और स्पीड जो है वन आवर में आपको नौ हज़ार की पर डिप्रेशन की आपकी स्पीड होनी चाहिए टाइपिंग की। और इसी के साथ साथ आपको कंप्यूटर ऑपरेशन का भी बेसिक नॉलेज होना चाहिए, जैसे कि विंडोज एंड इंटरनेट का, एम एस वर्ड का, एम एस एक्सेल का और एम एस पावर पॉइंट का भी आपको नॉलेज होना चाहिए, यानी कि ग्रेजुएशन प्लस टाइपिंग नौ हज़ार नौ थाउजेंड की डिप्रेशन पर आवर इंग्लिश में आपकी टाइपिंग होनी चाहिए। और आपको साथ ही साथ एम एस वर्ड M S Excel, M S PowerPoint और विंडोज़ इंटरनेट का भी ज्ञान होना चाहिए, ठीक है। और आपका क्वालिफाई मार्क्स जो होगा मिनिमम फोर्टी मार्क आपको क्वालिफाई करने के लिए लाना बहुत ज़रूरी हो गया, ठीक है। और बोथ दोनों पार्ट्सों में आपको फिफ्टी परसेंट क्वालिफाई करना बहुत ज़रूरी होगा। तो अगर आप ग्रेजुएट हैं और आपके टाइपिंग आप कर सकते हैं, टाइपिंग आप कहीं से भी सीख सकते हैं उतने टाइम तक, और इंटरनेट भी आप सीख सकते हैं, ये चारों चीज़ें आप सीख सकते हैं, तो आप ये फॉर्म भरने के बिल्कुल लायक हैं, आप भर सकते हैं। इन छप्पन पोस्ट पोस्टों पर आप आवेदन कर सकते हैं। तो ये था हमारा सहायक समीक्षा अधिकारी का पोस्ट ग्रेजुएट प्लस आपको टाइपिंग का नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। अब बात करते हैं हम अनुवादक। अनुवादक का क्या है, अनुवादक में टोटल छः पोस्टें हैं दोस्तों, और आपका वेतनमान जो होगा अनुवादक का वो होगा प्रारंभिक मूल उनतीस हज़ार दो सौ से और लेवल फाइव का आपका ग्रेड पे होगा। पद का स्वरूप हो जा अराजपत्रित पद, अस्थायी अंशदायी पेंशन योजना। अब इसके इसमें क्या है, आपको आपको इसमें ग्रेजुएट होना पड़ेगा, ठीक है। ग्रेजुएशन के साथ साथ आपको इसमें हिंदी टू इंग्लिश ट्रांसलेशन का आपके पास सर्टिफिकेट कोर्स या फिर डिप्लोमा भी होना चाहिए। ग्रेजुएट के साथ साथ अगर आपका Hindi to English translation course का आपको डिप्लोमा है या फिर हिंदी टू इंग्लिश ट्रांसलेशन में आपको कुछ एक्सपीरियंस है, कुछ आपके पास सर्टिफिकेट है, तो आप ये फॉर्म भरने के बिल्कुल लायक हैं, ठीक है। और qualify marks of general category आपका इसमें फिफ्टी परसेंट और S C S T O B C के लिए पैंतालीस, यानी कि आपको सबसे पहले तो ग्रेजुएट होना है और साथ ही साथ आपके पास डिप्लोमा सर्टिफिकेट होना चाहिए हिंदी टू इंग्लिश ट्रांसलेशन का किसी भी यूनिवर्सिटी से, ठीक है। या फिर आपको टू ईयर का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए ट्रांसलेशन में किसी भी यूनिवर्सिटी से, टू ईयर एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो भी आप इसे फिलअप कर सकते हैं। अगला आपका है टाईपिस्ट की पोस्ट, ठीक है। टाईपिस्ट में क्या है, टोटल पोस्ट है आपकी दो, वेतनमान है आपका लेवल पाँच का यानी कि उनतीस हज़ार दो सौ और पद का स्वरूप है आपका अराजपत्रित पद, अस्थायी अंशदायी पेंशन योजना के अंतर्गत। और इसकी अनिवार्य शैक्षिक अर्हताएं क्या हैं देखिए, must possess a bachelor's degree of university establish by law in India, यानी कि आपको इसमें भी ग्रेजुएट होना चाहिए और साथ ही साथ इसमें भी आपको टाइपिंग की नॉलेज होनी चाहिए नौ थाउजेंड के डिप्रेशन पर आवर इन कंप्यूटर, ठीक है। और साथ ही साथ आपको इसमें इंग्लिश टू हिंदी या हिंदी टू इंग्लिश ट्रांसलेशन की भी थोड़ी बहुत नॉलेज होनी चाहिए। तो इसकी क्वालिफिकेशन से आपकी, आपको ग्रेजुएट होना चाहिए और साथ ही साथ आपकी टाइपिंग होनी चाहिए नौ थाउजेंड के डिप्रेशन पर आवर, ठीक है। और आपको थोड़ी बहुत कंप्यूटर की नॉलेज भी होनी चाहिए, must possess thorough knowledge of Hindi and English and sufficient knowledge of operating computer, यानी कि हिंदी इंग्लिश और थोड़ा सा कंप्यूटर की नॉलेज भी आपको होनी चाहिए। अगला है आपका असिस्टेंट लाइब्रेरियन। असिस्टेंट लाइब्रेरियन में आपकी कुल पोस्टें हैं एक और आपका जो ग्रेड पे होगा लेवल एट का होगा, जिसका मूल वेतन है आपका सैंतालीस हज़ार छः सौ, ठीक है। पद का स्वरूप आप देखिए। अब इसकी अनिवार्य शैक्षिक अर्हता क्या है, degree in law and diploma in library science and from a recognised university, यानी आपको लॉ में इसमें डिग्री होनी चाहिए, आपके पास लॉ की डिग्री होनी चाहिए या फिर लाइब्रेरी साइंस का डिप्लोमा होना चाहिए, साथ ही साथ कंप्यूटर की बेसिक नॉलेज भी होनी चाहिए, ठीक है। और इनकी जो आयु सीमा है आपकी वो है 21 से 42 वर्ष तक। अगर आपकी आयु 21 से 42 के बीच में है तो आप इन फॉर्मों को भर सकते हैं। और आयु सीमा में अलग अलग के अकॉर्डिंग कुछ छूट भी दी गई है, वो आप देख लीजिएगा। तो टोटली आपको ग्रेजुएट होना ही होना है और ग्रेजुएट के साथ साथ अगर आपके पास टाइपिंग की स्पीड अच्छी है या फिर आप टाइपिंग कर सकते हैं तो आप इन पोस्टों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सहायक समीक्षा अधिकारी के लिए तो खासकर, ठीक है, अच्छी पोस्टें हैं, छप्पन पोस्टें हैं, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। कंप्यूटर की नॉलेज आपको बाद में भी मिल जाएगी। तो अगर आप लोग ये क्वालिफिकेशन सूट करती है आपको तो आप इसे आसानी से भर लीजिएगा, काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है, ठीक है। अब साथ ही साथ बात कर लेते हैं थोड़ा सा सेवायोजन कार्यालय में पंजीकरण होना चाहिए आपका, ठीक है, और राष्ट्रीयता आपकी इंडियन होनी चाहिए तभी आप, और आपका चरित्र अच्छा होना चाहिए। मैरिड स्टेटस, अगर आप मैरिड हैं तो भी चलेगा। फिजिकल फिटनेस के भी स्टैंडर्ड दिए गए हैं, आरक्षण के भी स्टैंडर्ड दिए गए हैं, तो आप ये पढ़ लीजिएगा, ठीक है। ऑनलाइन आवेदन की तिथि देखिए दस बारह दो हज़ार अठारह से लेकर इकतीस बारह दो हज़ार अठारह तक आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। और ऑनलाइन आवेदन कैसे करें, इसके लिए आपको W W dot U K P S C dot government dot in पर जाना पड़ेगा या फिर U K P S C online dot in पर जाएँ, वहाँ पर वन टाइम रजिस्ट्रेशन करें, वहाँ से आपको एक यूजर I D और आपका अकाउंट पासवर्ड मिलेगा। उसके बाद आपको इसके लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर देना है। आयोग द्वारा जारी समस्त विज्ञापन प्रकाशित होंगे। High court staff, A R O, translator, typist, assistant librarian exam 2018 के सम्मुख आपको यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद आप यहाँ पर सबमिट बटन पर फॉर्म भर लेंगे, इजीली आप फॉर्म भर सकते हैं। उसके बाद आपको फीस पे करनी है और कितनी फीस है वो ध्यान लेते हैं थोड़ा सा। सामान्य के लिए आपकी डेढ़ सौ रुपये फीस है, ठीक है, और उत्तराखंड अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए भी डेढ़ सौ रुपये फीस है। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए आपकी साठ ही रुपये की फीस है और शारीरिक विकलांग लोगों के लिए किसी भी प्रकार की शुल्क नहीं है, ठीक है। तो आपका टोटली आवेदन शुल्क आपका अगर आप जर्नल में है तो डेढ़ सौ आवेदन का है और प्रोसेसिंग सहित शुल्क टोटल एक सौ पिचासी रुपये का लगेगा आपका, ठीक है। जर्नल और ओबीसी के लिए, एससी एसटी के लिए है नाइन्टी फाइव और शारीरिक विकलांग लोगों के लिए है थर्टी फाइव का प्रोसेसिंग शुल्क, ठीक है। तो इसी के साथ साथ आप ज़्यादा चीज़ें यहाँ पर पढ़ सकते हैं, पूरा दिया गया है कि क्या क्या माना मान, माना जाएगा, जैसे अनुवादिक टाइपिंग विकलांगों के लिए थोड़ा सा नोट दिए गए हैं, ठीक है। तो ये थी आपके क्वालिफिकेशन। अब थोड़ा सा हम जान लेते हैं सिलेबस के बारे में, आप इसे पढ़ लीजिएगा। One by four minus marking और जो जो भी चीज़ें होती हैं वो सब कुछ दिया गया है यहाँ पे एक नोटिफिकेशन में जितना दिया जाता है। तो इंपॉर्टेंट जो था आपके लिए बता दिया। आगे आप अंगूठे का निशान, परीक्षा भवन में आचरण, ये तो नॉर्मल चीज़ें हैं। आगे थोड़ा सा जान लेते हैं सिलेबस के बारे में इसके। अभी सिलेबस आपका अल्मोड़ा, हल्द्वानी, श्रीनगर और हरिद्वार में पेपर होंगे चार सेंटर में, और मेन परीक्षा जो होगी वो हल्द्वानी में की जाए, हरिद्वार में आयोजित होगी। अब बात जान लेते हैं परिशिष्ट टू यानी कि स्क्रीनिंग और प्रारंभिक परीक्षा का पाठ्यक्रम, तो जो कि इंपॉर्टेंट है। आपको तीन आवर दिए जाएंगे और मैक्सिमम मार्क्स आपके होंगे 200। क्या क्या पूछा जाएगा? जनरल साइंस पूछा जाएगा, करंट अफेयर्स पूछा जाएगा, Indian history and world history पूछा जाएगा, Indian geography and world geography पूछा जाएगा, लीगल ग्लॉसरी पूछा जाएगा, लीगल हिस्ट्री पूछी जाएगी और नॉलेज ऑफ उत्तराखंड यानी कि उत्तराखंड भी पूछा जाएगा, कंस्ट्रक्शन ऑफ इंडिया पूछा जाएगा और computer science and its application यानी कि जनरल साइंस पूछी जाएगी, करंट अफेयर, हिस्ट्री पूछी जाएगी, ज्योग्राफी पूछी जाएगी, उत्तराखंड जाए पूछी जाएगी, थोड़ा सा पॉलिटी वॉलिटी मतलब कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया पॉलिटी पूछी जाएगी और कंप्यूटर साइंस के साथ साथ और भी आपको नॉलेज होनी चाहिए। तो ये थी स्क्रीनिंग तक की पोस्ट है। आपको इन पोस्टों ये इसी सिलेबस के अकॉर्डिंग आपका 200 मार्क्स का पेपर डिजाइन किया जाएगा। तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी, अगर आप लोग फॉर्म भरना चाहते हैं तो भर लीजिएगा। उसके बाद आपका जो सेकंड पेपर होगा उसका भी सिलेबस यहाँ पर दिया गया है। सहायक समीक्षा मेंस का आपको इंग्लिश लैंग्वेज और हिंदी लैंग्वेज के आपके इसमें दो पेपर होंगे और उसके बाद आपका प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन होगा टाइपिंग का, ठीक है। टाइपिंग के अकॉर्डिंगली आप यहाँ पर सेलेक्ट किए जाएंगे। तो ये सब कुछ दिया गया है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो और अगर आप ये फॉर्म भरने के लिए एलिजिबल हैं तो आप आसानी से इनके लिए आवेदन कर सकते हैं। Thank you, thanks for watching this video, see you next time.